Good evening once again dear students. This is your second civics chapter, role of government in health, जन स्वास्थ्य में सरकार की भूमिका। आइए शुरू करते हैं। This is our first question. On which of the following does our good health depend? निम्नलिखित में से किस कार्य पर हमारा अच्छा स्वास्थ्य निर्भर करता है? Clean drinking water, pollution free air, healthy food and all of these. बच्चों, इन चारों ऑप्शन पर जब हम विचार करते हैं, हमें स्वस्थ रहने के लिए स्वच्छ पेयजल की यानी साफ पीने के पानी की ज़रूरत होती है। हमें हवा जो है वो प्रदूषण मुक्त चाहिए, उसमें गंदगी नहीं होनी चाहिए। हम ताज़ी हवा में सांस लेना चाहते हैं, यानी प्रदूषण मुक्त हवा, पोल्यूशन फ्री एयर भी रिक्वायर्ड है हमारे अच्छे स्वास्थ्य के लिए। साथ में हमें भोजन भी चाहिए जो अच्छा हो, जो हाइजीन वाला भोजन हो, जो अच्छे तरीके से पका हो, हमारे पोषण के लिए वो ज़रूरी हो। इस प्रकार का स्वस्थ भोजन भी हमें चाहिए। यानी ये तीनों जो तत्व हैं ये अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक हैं, किसी व्यक्ति को ये मिले। All of these, the last option is appropriate, क्योंकि ये तीनों को शामिल कर लेता है, बल्कि चारों मिल जाते हैं यहाँ पर। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर है ऑल ऑफ these, इनमें से सभी। बच्चों, अपने चैप्टर में अगर हम इसे ढूंढने का प्रयास करें तो यहाँ पर बिल्कुल शुरुआत में ही इस चैप्टर में ये बताया गया है कि हमारी अच्छी हेल्थ के लिए क्या-क्या चीज़ें आवश्यक हैं। उसमें बताया गया, for example, if people get clean drinking water, pollution free air, तो वो हेल्दी होगा। एडुकेट जो फूड सप्लाई है वो भी उसको होनी चाहिए, वो बीमारियों से मुक्त रहेगा, उसका शरीर ताकतवर रहेगा, उसको पीने का साफ पानी मिले, ताज़ी हवा मिले और अच्छा खाना मिले तो वो व्यक्ति स्वस्थ रहेगा। हमने अपने इस पहले क्वेश्चन को सॉल्व किया है। इसके बाद हम सेकंड क्वेश्चन पर जाते हैं। This is your second question. Which type of health care facility is costly? किस प्रकार की स्वास्थ्य सेवा महंगी होती है? Private, public, both are, both are same, none of these. इस क्वेश्चन को समझने के लिए अपने चैप्टर को थोड़ा हम वापस रिवाइज करेंगे। बच्चों, आपको ये कहानी याद होगी, आपके इस सेकंड चैप्टर में एक छोटी सी कहानी इस चित्र, चित्रों के जरिए समझाई गई है। इस कॉमिक स्टाइल की जो कहानी है, इसमें हम देखते हैं कि दो बच्चे बीमार हैं और कई दिनों से वो विद्यालय नहीं आ रहे हैं। फिर जब वो विद्यालय आते हैं तो अपने एक्सपीरियंस एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं कि वो क्यों विद्यालय नहीं आ रहे थे, और दोनों बच्चे एक दूसरे को बताते हैं कि वो बीमार थे, उन्हें, आ, बुखार था, उन्हें वायरल इन्फेक्शन हो गया था। और दोनों बच्चे फिर बाद में समान समय में, यानी एक ही समय अंतराल में तीन चार दिनों में दोनों बच्चे स्वस्थ होकर के वापस स्कूल को आ गए हैं और वो अपने एक्सपीरियंस बताते हैं। पहला बच्चा ये कहता है कि वो प्राइवेट हॉस्पिटल में गया है, उसको बहुत सारी दवाएँ लिखी गई, बहुत सारे टेस्ट हुए और बहुत महंगा इलाज उसको कराना पड़ा अपनी इस बीमारी के लिए। ये पहला बच्चा ये बताता है। जबकि दूसरा बच्चा जो कि जिसका इकोनॉमिक बैकग्राउंड पहले वाले से थोड़ा सा कमज़ोर है, वो एक थोड़े कमज़ोर परिवार से आर्थिक तौर पर आता है, वो सरकारी हॉस्पिटल में जाता है और सरकारी हॉस्पिटल में कम खर्च में ही उसका उपचार कर लिया जाता है और वहाँ पर इसका अर्थ है कि जो उपचार है वो सस्ता था बजाय कि प्राइवेट हॉस्पिटल के। इस कहानी से हमें ये समझ में भी आता है। अपने क्वेश्चन में वापस आते हैं, किस प्रकार की स्वास्थ्य सेवा महंगी होती है। हमने पहचान कर ली कि प्राइवेट जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं वो महंगी हैं बजाय सरकारी के। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, third question.
Tax money is used to fund which of the activities. करों से प्राप्त धन किस, किन प्रकार की गतिविधियों के लिए इस्तेमाल होता है? बच्चों, हमारी जो सरकार है वो हमसे बहुत तरह के टैक्सेस लेती है, बहुत तरह के कर लेती है। उस कर का वो क्या इस्तेमाल करती है ये जानने के लिए भी हम अपने चैप्टर की तरफ वापस जाते हैं। बच्चों, हमें पता है कि हमारी जो सरकार है वो डेमोक्रेटिक सरकार है, लोकतांत्रिक सरकार है और किसी भी लोकतांत्रिक सरकार के पास करने के लिए बहुत सारे काम होते हैं जनता के हित के लिए, क्योंकि वो लोकतंत्र यानी कि जनता का शासन होता है, तो जनता के लिए बहुत सारी जिम्मेदारियां सरकार पर होती हैं, चाहे जनता का एजुकेशन हो, उनकी हेल्थ हो, उनके लिए रोजगार की व्यवस्था हो, उनके लिए आवास यानी हाउसिंग की व्यवस्था करनी हो, पीने के पानी की व्यवस्था करनी हो, ये सारी चीज़ें, हेल्थ भी इंक्लूड है उसमें। ये सारे जो मल्टीटास्किंग जो सेगमेंट्स हैं वो दिखाई देते हैं हमें कि बहुत सारे क्षेत्र हैं जिसमें सरकार को, एक डेमोक्रेटिक सरकार को काम करना होता है और उन कार्यों के लिए सरकार को अच्छे खासे धन की आवश्यकता पड़ती है और वो धन के लिए सरकार करों पर या टैक्सेस पर निर्भर करती है और वो टैक्स कलेक्ट करके इस टैक्स से मिले हुए पैसे से सभी क्षेत्रों में धन को खर्च किया जाता है। हम बात करें ऑप्शंस की, education, police, public health, public health, ये सारी की सारी चीज़ें आवश्यक हैं, सरकार इन पर खर्च करती है और टैक्स से मिले हुए धन को ही इन क्षेत्रों में खर्च किया जाता है। Right option is all of these, क्योंकि ये सभी प्रकार के जो क्षेत्र हैं इनमें सरकारी धन का इस्तेमाल किया जाता है और वो धन जो हमें, जो हमसे करों के जरिए लिया जाता है सरकार द्वारा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Fourth question, what is the full form of PHC? PHC का फुल फॉर्म क्या है, पूर्ण रूप क्या है इसका? Private health centre, public health centre, primary health centre और popular health centre. These are the four options. बच्चों, अपने टेक्स्ट बुक के साथ हम ढूंढते हैं इसे। यहाँ पर जब हम हेल्थ केयर सर्विसेज की बात करते हैं भारत में, तो उनको दो बड़े हिस्सों में बांटा गया था, public health, health care system and private health care system. Public health care system यानी सरकारी क्षेत्र में, सार्वजनिक क्षेत्र में जो स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं उनकी बात की जाएगी, इनकी व्यवस्था सरकार करती है। यहीं पर एक इंपॉर्टेंट टर्म के तौर पर हमें पीएचसी देखने को मिलता है। पीएचसी यानी पब्लिक हेल्थ सेंटर्स। जनसंख्या के बेहतर स्वास्थ्य के लिए, कुछ सीमित जनसंख्या के लिए वहाँ पर आस, आसपास प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के रूप में, प्राइमरी हेल्थ सेंटर के रूप में ऐसी व्यवस्था सरकार द्वारा की जाती है ताकि लोगों को तुरंत उपचार मिल सके। और थोड़ी जनसंख्या ज़्यादा होने पर वहाँ पर सी एच सीज बनाई जाती है, यानी ये जो सिस्टम काम करता है वो पी एच सी और सी एच सी पर काम करता है। पी एच सी यानी public health, primary health centres, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, और सी एच सी यानी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स यानी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र। इस तरीके से ये सिस्टम सरकार द्वारा लोगों के बेहतर हेल्थ के लिए ये व्यवस्था की जाती है। हमने अपने उत्तर की पहचान कर ली है। पीएचसी का जो फुल फॉर्म है, उसका पूर्ण रूप है, वो है प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स यानी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। हमारे यहाँ पर ऑप्शन में थर्ड ऑप्शन जो है वो प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स का है। This is the right answer.
Move to the next next question. Fifth question, by whom are the public health services run? Public health service यानी सार्वजनिक जो क्षेत्र की सेवाएं हैं, स्वास्थ्य की सेवाएं, वो किसके जरिए चलाई जाती हैं? अभी अभी हमने इनकी बात की कि पब्लिक हेल्थ केयर की जो फैसिलिटीज़ हैं, P H C, C S T का जो सिस्टम है वो काम करता है सरकार के जरिए। तो ये पूरी तरीके से गवर्नमेंट फंडेड होता है, सरकार इसका इसका व्यवस्था करती है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा by government. Next question sixth, in which continent is Costa Rica situated? Costa Rica किस महाद्वीप में है? बच्चों, हमारे इस हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ और government role in health, public health वाले जिस चैप्टर में कोस्टारिका का एग्जाम्पल दिया गया है, जो कि एक देश है और उस देश में बहुत अच्छी व्यवस्था वहाँ की हेल्थ केयर जो सर्विसेज हैं वहाँ की बेस्ट मानी जाती हैं, सबसे अच्छी व्यवस्थाओं में से एक हैं। और उसके अच्छा होने के पीछे कारण है क्योंकि वहाँ पर किसी प्रकार की सेना नहीं है। अपने डिफेंस पर होने वाले सारे खर्च को उन्होंने अपने सर्विस सोशल सेक्टर पर खर्च करना शुरू कर दिया, यानी अपने बेहतर शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, पीने के पानी के लिए, आवास के लिए, इन पर ये कोस्टारिका की सरकार खर्च खर्च करती है। और इस वजह से कोस्टारिका में वहाँ का जो सामाजिक सेक्टर है, जो सोशल सेक्टर है, वो बहुत अच्छा दिखता है। तो कोस्टारिका जो एक बहुत अच्छा उदाहरण है पब्लिक हेल्थ के मामले में, ये कहाँ पर सिचुएटेड है, ग्लोब पर कहाँ पर ये दिखाई देता है? चार ऑप्शन है, North America, South America, Australia और यूरोप। हम इसकी पहचान करते हैं। बच्चों, वर्ल्ड मैप आप देख रहे हैं, आपके सामने है। वर्ल्ड मैप पर कोस्टारिका का जो लोकेशन है वो यहाँ पर येलो कलर से दिखाया गया है। This is Costa Rica. ये हमें दिखाई दे रहा है काफ़ी दूर, भारत देश यहाँ पर है, हमसे काफ़ी दूर है ये। हम पहले बात करें, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कॉन्टिनेंट्स के बारे में कि ये किस कॉन्टिनेंट में पड़ता है। तो पहले हम कॉन्टिनेंट्स की पहचान करें। आपने अपनी प्रीवियस क्लासेस में ये पढ़ा है, there are seven continents and four oceans on our on our earth. हमारी धरती पर सात महाद्वीप हैं और चार महासागर हैं। हम सात महाद्वीपों की बात फटाफट कर लें। ये पहला North America, this one is South America, Africa, Europe, Asia, Australia, और यहाँ पर सातवां वाला दिख नहीं रहा, यहाँ पर नीचे साउथ पोल के पास यहाँ पर अंटार्कटिका आपको दिखाई देता है। अभी हाल फिलहाल हमें अपनी जानकारी में जोड़ लेना चाहिए, यहाँ न्यूजीलैंड के आसपास का जो इलाका है और सागर में डूबा हुआ काफ़ी सारा हिस्सा ये अर्थ साइंटिस्ट ने ढूंढा है, इसकी पहचान की है हमारे आठवें कॉन्टिनेंट के तौर पर। इस आठवें कॉन्टिनेंट को नाम दिया गया है जीलैंडिया। तो अब हमारी जानकारी के लिए हम इसे जोड़ करके रखेंगे। There are eight continents now, यानी सात जो हमारे पास पहले से जानकारी में थे, उनके अलावा जीलैंडिया के रूप में हमारे पास आठवां कॉन्टिनेंट भी है और चार ओशंस तो हम जानते ही हैं, Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean and Arctic Ocean. These are the four oceans. बच्चों, इस ज्योग्राफी के थोड़े से ज्ञान के बाद हम आगे बढ़ते हैं कोस्टारिका की पहचान करने के लिए कोस्टारिका किस कॉन्टिनेंट में पड़ेगा। वास्तव में हमने आठ कॉन्टिनेंट देख लिए।
बच्चों, डिटेल में जब हम इसे देखते हैं तो हमें दिखाई देता है कि यहाँ पर एक कॉन्टिनेंट है नॉर्थ अमेरिका और एक साउथ अमेरिका, और ये दोनों एक पतली सी स्ट्रिप के जरिए, इस स्ट्रिप के जरिए जुड़े हैं, जिसको कई बार कई सारे रिकॉर्ड्स में सेंट्रल अमेरिका लिखा मिलता है, यानी कि नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका के अलावा इस बीच वाले हिस्से को सेंट्रल अमेरिका लिखा मिलता है। लेकिन ज्योग्राफिकली जब हम कॉन्टिनेंट वाइज बात करते हैं तो सेंट्रल अमेरिका एक यूनिट नहीं है, इस वजह से हम नॉर्थ अमेरिका का ही हिस्सा इसको मानते हैं। यानी सेंट्रल अमेरिका में पढ़ने वाले जितने भी देश हैं वो एक्चुअली नॉर्थ अमेरिका में ज्योग्राफिकली पढ़ते हैं। हम जरा सेंट्रल अमेरिका की भी बात करें, सेंट्रल अमेरिका में सात देश आते हैं, वो सात देश हम आसानी से उसे याद कर सकते हैं। E B G H N C P, this is very short form, एक छोटा फॉर्मूला है जिसके जरिए आप इनको याद कर सकते हैं। यानी अगर हम कनाडा, यूएस और मैक्सिको के बाद नीचे से इस पतली पट्टी पर जो देश आते हैं उनको गिनना चाहें, उनका नाम गिनाना चाहें तो बहुत आसानी से छोटे से फॉर्मूले से गिना सकते हैं। This is El Salvador, this is Belize, उसके बाद ग्वाटेमाला, फिर Honduras, then Nicaragua, C is Costa Rica. हमें इसी की पहचान करनी थी, कोस्टारिका, और लास्ट जो है, लास्ट वन is Panama. ये सात देश हमारे सेंट्रल अमेरिका के इस यूनिट में आते हैं। यहाँ पर जो सात देश हैं जिनको हमने सेंट्रल अमेरिका कहा, लेकिन हमने पहचान कर ली कि ज्योग्राफिकली ये सेंट्रल अमेरिका कोई कॉन्टिनेंट नहीं है, इसलिए हम इसे नॉर्थ अमेरिका का पार्ट मानेंगे और हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा North America. Costa Rica situated in which continent? North America. This is the right option. North America जो है वो सही उत्तर है, this one. इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अपने सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। In Kerala what percentage of entire budget is given to panchayats? Kerala के कुल बजट का कितना प्रतिशत हिस्सा पंचायत को दिया जाता है? बच्चों, अभी हमने कोस्टारिका के अच्छे उदाहरण के बारे में पढ़ा कि ये हेल्थ, पब्लिक हेल्थ के मामले में कोस्टारिका का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। उसी तरीके से जब हम भारत में बात करते हैं तो हमारा जो केरल नाम का राज्य है वो बहुत अच्छा प्रदर्शन करता हुआ दिखाई देता है। उसके अच्छे प्रदर्शन के पीछे ये बजट वाला फैक्टर भी है। हम जरा अपने चैप्टर से इसे देखते हैं। केरला के एक्सपीरियंस को बताया गया कि एक अच्छा एक्सपीरियंस है। 1996 में वहाँ की सरकार ने एक बहुत बड़ा बदलाव किया कि अपनी बजट का एक बहुत बड़ा हिस्सा यानी 40% of entire state budget was given to panchayats. उन्होंने अपने 40% बजट को पंचायतों को देना शुरू किया और पंचायतों के जरिए उन्होंने वहाँ की जो ग्रामीण क्षेत्र थे वहाँ पर प्लानिंग की जाए किस प्रकार से कि उन्हें जो वहाँ पर रहने वाले लोग हैं उनको पानी, अच्छा भोजन, महिलाओं का बेहतर स्वास्थ्य और उनका विकास किस प्रकार से हो, बच्चों की एजुकेशन किस तरीके से हो, यानी इन, इन छोटे-छोटे सेक्टर्स पर जो कि हमारी सोसाइटी के लिए बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, इनको बेहतर करने के लिए पंचायतों को ज़्यादा सशक्त करना ज़रूरी था, ज़्यादा पैसा देना ज़रूरी था और केरला ने वो एक अच्छा अनुभव दुनिया को दिखाया। तो हम बात कर रहे थे केरला के बजट की। केरला ने अपने इंटायर बजट का कितना प्रतिशत हिस्सा पंचायतों को दिया? 40%। तो हमारा जो सही उत्तर है वो 40% है, 40% ऑफ इंटायर बजट।
Now next question, eighth question, diarrhoea is a water borne disease. Diarrhoea एक जल जनित बीमारी है, ये सही है या गलत? इसकी पहचान भी अपने टेक्स्ट बुक के साथ करेंगे। बच्चों, अपना इस, इस चैप्टर में हमें बिल्कुल शुरुआत में ही हमारे पब्लिक हेल्थ से जुड़े हुए यानी भारत में जो स्वास्थ्य की सुविधाएं हैं उसके सकारात्मक यानी पॉजिटिव और नकारात्मक यानी नेगेटिव, ये दोनों तरह के तत्वों को गिनाया गया है, जिसमें हम डॉक्टर्स और हॉस्पिटल्स, बेड और बाकी सबकी तुलना करते हैं कि क्या सकारात्मक है और क्या नकारात्मक, दोनों ही पहलुओं की बात की गई है। यहाँ पर जब नेगेटिव कॉन्सेप्ट को हम पढ़ते हैं, नेगेटिव जो सेगमेंट है उस हिस्से में देखते हैं तो यहाँ पर दिखाई देता है कि हम अभी सभी लोगों को ड्रिंकिंग वाटर जो पे जो पोर्टेबल वाटर है, पीने योग्य जो साफ पानी है, वो हम उपलब्ध नहीं करा पाए हैं और इसकी वजह से बहुत सारी वाटर बॉर्न डिजीज़ होती हैं, बहुत सारी जल जनित बीमारियाँ होती हैं और जल जल जनित बीमारियों में वाटर बॉर्न डिजीज़ में डायरिया एक बड़ा नाम है, यानी इससे बहुत सारे लोग प्रभावित हो जाते हैं इस जल जनित बीमारी से। अपने क्वेश्चन में वापस आते हैं। हमारे क्वेश्चन पूछा गया था diarrhoea is water borne disease, ये सही है या नहीं, तो ये सही है, this is true, ये एक वाटर बॉर्न डिजीज़ है। नाइन्थ क्वेश्चन पर आते हैं। Hakim Sheikh got his treatment at the government hospital. Hakim Sheikh को उपचार सरकारी अस्पताल से मिला, ये सही है या गलत? बच्चों, हाकिम शेख की कहानी जब हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि पश्चिम बंगाल में एक व्यक्ति हैं और इनके साथ दुर्घटना हो जाती है। ये चोट लगी हुई दशा में ही बहुत जो क्रिटिकल सिचुएशन है उसमें ही लगभग चौदह घंटे तक ये आठ अलग अलग सरकारी अस्पतालों के चक्कर काटते हैं, उनको उपचार नहीं मिलता, बहुत परेशानियां होती हैं। और यहाँ पर हमें ये भी समझ में आता है कि सरकारी जो हॉस्पिटल्स हैं, सरकारी जो तंत्र हमारा है, उसमें कितनी सारी समस्याएं भी हैं, इसकी तरफ भी ध्यान इस कहानी के जरिए जाता है। और फाइनली उनको अपना ट्रीटमेंट एक प्राइवेट हॉस्पिटल में कराना होता है। यानी कि हमारे इस क्वेश्चन में जो पूछा गया था कि उन्हें हाकिम हाकिम शेख को सरकारी अस्पताल में उपचार मिला था, ये सही नहीं है, ये गलत है, this is false. Last question पर आते हैं, tenth question, which one of the following is a communicable disease. निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी संक्रामक है, यानी एक दूसरे से के पास रहने पर एक दूसरे से एक दूसरे को फैल सकती है। इस तरह की संक्रामक या कम्युनिकेबल जो डिजीज़ होती हैं हम पहचान करें। सिरदर्द, एक का सिरदर्द दूसरे को सिरदर्द नहीं देता, हम पास पास बैठ करके सिरदर्द नहीं बांट सकते हैं, ये बीमारी कम्युनिकेबल नहीं है। पोलियो, ये भी कम्युनिकेबल डिजीज़ नहीं है। कैंसर भी नहीं है। डायरिया एक ऑप्शन है जो कम्युनिकेबल हो सकता है, इसको अपने टेक्स्ट बुक से हम कंफर्म कर लेते हैं उसी पेज पर जाकर के जहाँ पर डायरिया की चर्चा की गई कि एक वाटर बॉर्न डिजीज़ है। वाटर बॉर्न डिजीज़ तो है, लेकिन साथ में ये भी बताया गया कि एक कम्युनिकेबल डिजीज़ है। बोल्ड में ही लिखा हुआ है कि ये संक्रामक बीमारी है, यानी एक से दूसरे व्यक्ति को हो जाती है। तो यहाँ पर अपने क्वेश्चन में हम देखें, कम्युनिकेबल डिजीज़ हमें बतानी थी, डायरिया is communicable disease, ये संक्रामक बीमारी है। यहाँ पर हमारा ये सेकेंड सिविक्स का चैप्टर भी कंप्लीट होता है। बच्चों, I hope ये आपको समझ में आ गया है बेहतर ढंग से, आपने अपना चैप्टर रिवाइज कर लिया है। इसके Questions भी करेक्ट आंसर के साथ अपनी नोटबुक में एज होमवर्क आप लिखेंगे। Thank you.